किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़। आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस समय अधिकतर क्षेत्रों में सोयाबीन में फूल निकल रहे हैं, तो मुझे इस समय बहुत ज़्यादा किसानों के कमेंट मिल रहे हैं कि क्या हम सोयाबीन में फूल निकलते समय खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस साल बरसात काफ़ी ज़्यादा लेट हुई थी, इसलिए सोयाबीन डायरेक्ट फ्लोरिंग स्टेज पर चला गया, लेकिन बीच में खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिला, क्योंकि खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करने के लिए खेत में नमी होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और बरसात नहीं होने के कारण खेत में नमी नहीं बन पाई थी। लेकिन अब बरसात भी हो रही है और कुछ किसानों के सोयाबीन में फूल भी निकल रहे हैं और खरपतवार भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हो रहा है। तो अब ऐसी कंडीशन में क्या करना चाहिए, तो वीडियो में हम आगे विस्तार से बात करेंगे कि सोयाबीन में फूल निकलते समय अगर खरपतवार उग रहा है तो उसको कंट्रोल करने के लिए खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करना सही है या गलत। खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करने से क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, तो इन सभी की पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक ज़रूर देखिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास आए घंटे के निशान को ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। सोयाबीन में खरपतवार को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर खरपतवार ज़्यादा हो जाता है और उसको कंट्रोल नहीं किया जाता है तो यह पैदावार को 30 से 40 प्रतिशत तक कम कर सकते हैं। लेकिन सवाल यह है कि फूल निकलते समय खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करें या ना करें, तो इस सवाल का जवाब यह है कि आप बिल्कुल भी प्रयोग ना करें। फूल निकलते समय खरपतवार नाशक दवा का छिड़काव करने से फसल को झटका लगता है, जिससे फूल झड़ सकते हैं। उसके अलावा खरपतवार नाशक दवा के प्रयोग से फसल की परागण क्रिया पर भी इफेक्ट पड़ता है, जिससे फूलों से फलियां बनने में भी दिक्कत पैदा होती है। इसलिए फूल निकलते समय तो आप किसी भी प्रकार की खरपतवार नाशक दवा का छिड़काव ना करें। लेकिन कुछ किसानों का मानना यह है कि अगर फूल निकलते समय भी सकड़ी पत्ती खरपतवार नाशक जैसे बायर की व्हिप सुपर, धानुका की टरगा सुपर, ADAMA की एजिल, इन जैसी दवाओं का प्रयोग किया जाता है तो फसल को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है और खरपतवार भी कंट्रोल हो जाता है। तो यह बात भी गलत है, क्योंकि सकड़ी पत्ती खरपतवार नाशक से भी फसल को झटका तो लगता है, लेकिन झटका कम लगता है। उसके अलावा ये परागण क्रिया को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है, जिसके कारण आपको नुकसान होगा। तो अब बात यह आती है कि अगर खेत में खरपतवार रहेंगे तो भी नुकसान होगा और खरपतवार नाशक दवा का छिड़काव करेंगे तो भी नुकसान होगा। तो इस स्थिति का सॉल्यूशन क्या है? तो इस सिचुएशन का बेस्ट सॉल्यूशन यह है कि आप मजदूर लगाकर हाथों से खरपतवार को उखाड़ लें। हालांकि मजदूर लगाने में भी आपको खर्चा तो होगा, लेकिन फसल पर कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा और अगले साल आपके खेत में खरपतवार कम उगेंगे।
तो किसान भाइयों, मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से इस सवाल का जवाब मिल गया होगा कि सोयाबीन में फूल निकलते समय खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करना सही है या गलत। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।